हेलो वाचो तो आज भाई आपी पढ़ांगे डिफरेंशियेशन का दूसरा इपार्ट यानि कि जो ट्रिग्नोमेट्रीक फंक्शन रहे थे वह उसमें ज्यादा कुछ नहीं है आपी ने सिरफ फोर्मूला बेस डिरेना है फोर्मूला तो ज्यादा आपी कुछ पढ़ने की को आपी डिफरेंशियेशन का सिम्बल हो गया साइन थिटा ट्रिग्नोमेट्री में गए तो कोस थिटा ट्रिग्नोमेट्री में गए तो टैंजेंट थिटा ट्रिग्नोमेट्री में चले तो और कौन सा इंगल रहे गया कोट थिटा ट्रिग्नोमेट्री के अंदर सीकेंट थि ट्रिग्नोमेट्री के अंदर, को सीकेंटे, थिटा, यह चे फोर्मूले होएं, जब भी हम क्या पढ़ांगे, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ांगे, तो जब साइन थिटा अपट होगे, तो साइन एका सी दासा उब बिदल जे आगर है को स थिटा, लेकिन जो थिटा रहेगा, का differentiation अलग से d theta by dt जैसे एक example लेके देखांगे इसका बाकी सब के example आप खुद लेशको हो जैसे कि हमने पड़ दिया d upon dx sin x की 3 ठीक है तो इसको कैसे सब करोगे देखो साइन का सी दा बदल दो कोस यानि की कोस थिटा की जगा क्या है x की 3 multiply differentiation करो थिटागा तो differentiation हमने कर दिया d upon d थिटा x की power 3 का सोल हो गया कोस x की power 3 multiply d x है वही नीच्चे क्या है d x तो यहां भी क्या रहेगा d x d theta by d x तो d x के भी रिस्पेक्ट करांगे तो जीतनी power है वो आगा आ जाओगी और power मत एक minus करते हो तो value आगे आपनी कोस x की 3 multiply 3 x की 2 यानि कि हम लिख सकते हैं कि हमने अगर differentiation निकारणा है sin x की power 3 का तो differentiation क्या होगा 3 x square cos x cube यह हो गई तो यह इस तरह दापिए कोई भी क्यूशन हागला वो solve कर सका हाँ इसके बाद जो जो कराया वो है कोस का कोस का differentiation हो है अगर है minus sin theta तो d theta by dx clear जब tangent पर दोगे तो याद रखना tangent हो है अगर है secant square theta d theta by dx ठीक है पलस का रहेगा tangent कोट है minus का cosecant square theta d theta by dx clear? secant होता है वह यह हमारा tangent theta secant theta और d theta by dx cosecant theta होता है हमारा minus का कोट theta cosecant theta d theta by dx यह चे फोर्मूले हैं वह यापने trigonometry के जो एक चीज याद रखन की है differentiation तो पहले के आया करे differentiation का d d तो पहले के है c alphabet में पहले रहे गया तो c का आगर negative देखो c ता cos negative c ता कोट negative c से cosecant negative तो इस तरह तरह है हम आपना differentiation के करांगे solve करांगे तो यह आपने दो रजो फोर्मूले थे differentiation के यह थे दो फोर्मूले और हैं जो पिछली वीडियो तो आपने बच गे वे दो फोर्मूले पढ़ांगे बई अगर हम differentiation कर देवाँ दी अपन डी एक्स वन अपन एक्स का वी ठीक है वन अपन एक्स ना एक बार solve करके देखो इसमा पी लिख सका हां डी अपन डी एक्स एक्स की power minus 1 ठीक है तो value कितनी होगी minus 1 आ गया गया जितनी power है इसमें तो 1 गटा आदो power आगे आपन दो रहे minus x की minus 2 यानि की value आगे आपनी minus 1 upon x square इस तरह आप इसने के कर सका हां solve कर सका हां एक और कई बार आता है वही d upon dx याद रखियो 1 upon x आगे लें तो 1 upon x square कर दियो minus करके में एकी power x नुक का नूर जाओगा वही की power x clear है यह अपने फार्मूले थे वही इन एक उपर अपना सारा डिफ्रेंशियेशन चलेगा अगले वीडियो में जिकर करांगे जो आपीन टोपिक का इनमेटिक्स का आपीने बीच मच होड़ा था स्पीड और वेलोस्टी का वो टोपिक complete करांगे दो चार उनके नुमेरिक पोर्स्टी पनिकेले आसा करण हरां यह डिफ्रेंशियेशन ता हमने कर लिया होगा अगर यह नहीं कर यह तो डिफ्रेंशियेशन डंगता करो गई जदे का इनके टीक्स के आगले टोपिक समझ मैं आओंगे कस्यों दन्यवात